हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह का कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो हम बात कर रहे थे अपने पाठ चार की, जिसका नाम है अम्ल, क्षारक और लवण। ठीक है, हमने इस पाठ में क्या पढ़ लिया था? तो हमने इस पाठ में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ा था, हमने बस इतना देखा था कि अम्ल और क्षार जो है इनका पता कैसे लगाया गया, इनको कैसे परिभाषित किया गया, अम्ल शब्द कहाँ से आया, ठीक है, कौन कौन से ऐसे पदार्थ हैं जो हमको किस प्रकार के प्रतीत होते हैं, मतलब उनका स्वाद कैसा होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने जानी थी। और हमने क्या जाना था कि अम्ल जो होते हैं वो कैसे होते हैं, कुछ खट्टे तरह के होते हैं और क्षारक कुछ कड़वे तरह के होते हैं। इसको और अच्छे से जानने के लिए अब हम क्या करेंगे, इसको और अच्छे से जानने के लिए हम आज का ये टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है अम्ल और क्षारक। मतलब कि आज हम बात करने वाले हैं अम्लों की और क्षारों की, ठीक है, कि अम्ल क्या होते हैं और क्षार क्या होते हैं, अम्ल कौन कौन से होते हैं और क्षार कौन कौन से होते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले देखिए, दही, नींबू का रस, संतरे का रस और सिरके का, का स्वाद खट्टा होता है। तो दही हो गई, नींबू का रस हो गया, सिरका हो गया, संतरे का रस हो गया, इन सभी का स्वाद कैसा होता है? इन सभी का स्वाद खट्टा होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये सब क्या कहलाएंगे, ये सब अम्ल कहलाते हैं। ठीक है, इन पदार्थों का स्वाद खट्टा इसलिए होता है क्योंकि इनमें अम्ल होते हैं। इनमें क्या होता है? इनमें अम्ल होता है, मतलब कि इनमें एसिड होता है, जिसकी वजह से ये क्या कैसे स्वाद के होते हैं, ये सभी खट्टे स्वाद के होते हैं। ठीक है, ऐसे पदार्थों की रासायनिक प्रकृति अम्लीय होती है। अब अगर हम ऐसे पदार्थों की रासायनिक प्रवृत्ति की बात करें, किसकी? रासायनिक प्रकृति रासायनिक प्रकृति, इनका नेचर कैसा होता है? इनका नेचर, प्रकृति इनकी अम्लीय होती है, ठीक है। अब देखो, एसिड शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द एसियर से हुई, जिसका अर्थ है खट्टा। हम ये पढ़ चुके थे कि जो एसिड होता है, ये शब्द आया कहाँ से? तो ये शब्द आया था एसियर शब्द से, और जिसका अर्थ क्या था? जिसका अर्थ था खट्टा, ठीक है। इन पदार्थों में पाए जाने वाले अम्ल प्राकृतिक अम्ल होते हैं, और ये जो ये सारे पदार्थ हैं यहाँ पे जो लिखे हुए हैं, इनमें जो अम्ल पाए जाते हैं ये सभी अम्ल कैसे होते हैं? ये सभी प्राकृतिक अम्ल हैं। इन ये मानव निर्मित अम्ल नहीं है, ये प्रकृति में पाए जाने वाले अम्ल हैं, इसलिए ये कैसे अम्ल हो गए? ये प्राकृतिक अम्ल हो जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, खाने का सोडा, बेकिंग सोडा का स्वाद खट्टा नहीं है, जिसका मतलब है इसमें कोई अम्ल नहीं है। अब अगर हम खाने के सोडे की बात करें, जो बेकिंग सोडा होता है उसका स्वाद तो खट्टा नहीं लगता। ऐसे बहुत सारे पदार्थ हैं जिनका स्वाद कैसा नहीं होता, जिनका स्वाद खट्टा नहीं पता चलता। तो जिनका स्वाद खट्टा नहीं होता वो क्या है? क्या वो कोई अम्ल है? तो नहीं, जिनका स्वाद खट्टा नहीं है वो अम्ल नहीं है, वो अम्ल नहीं कहलाएंगे, ठीक है। इसका स्वाद कड़वा है। अब खाने के सोडे का स्वाद कैसा आ रहा है? इसका स्वाद कड़वा आ रहा है, ठीक है। यदि आप इसके विलयन को अपनी उंगलियों के बीच रगड़ें तो ये साबुन जैसा चिकना लगता है, और अगर आप इसको लेके अपने हाथ में रख के इस प्रकार से इसको रगड़ेंगे तो ये कैसा लगेगा? चिकना सा, साबुन के जैसा चिकना पता चलेगा। सामान्यतः ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसे लगते हैं, क्षारक कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ हमने किसकी बात कर ली? हमने बात की क्षारक की। तो क्या बोला मैंने? ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद क्या होना चाहिए? इनका स्वाद होना चाहिए कड़वा, और इनको छूने पे, स्पर्श करने पे कैसे लगे? चिकने, साबुन की तरह चिकने। तो ऐसी चीजें क्या कहलाती हैं? ऐसे पदार्थ, ऐसी वस्तुएं क्षारक कहलाती हैं, ठीक है। और इन पदार्थों की अगर हम प्रकृति की बात करें, इनकी रासायनिक प्रकृति की बात करें, तो इनकी रासायनिक प्रकृति क्या कहलाएगी? क्षारीय कहलाएगी। क्या कहलाएगी? क्षारीय कहलाएगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया है कि अम्लीय प्रकृति के पदार्थ क्या होते हैं, अम्ल क्या होते हैं, क्षारकीय प्रकृति के पदार्थ क्या होते हैं, क्षार क्या होते हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं।
क्या आप जानते हैं? अब यहाँ यहाँ पे आपको क्या दिया है? यहाँ पे आपको अम्ल का नाम दिया है और ये अम्ल किसमें पाए जाते हैं ये बताना है। क्या आपको ये सभी अम्ल पता है और इन सभी, ये सभी अम्ल किस किस चीज में पाए जाते हैं, क्या ये आपको पता है? यही हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। अब अगर हम बात करें एसिटिक अम्ल की, तो एसिटिक अम्ल जो है जिसका नाम क्या है, जो किसमें पाया जाता है, जो सिरके में पाया जाता है। किसकी बात कर रहे हैं हम? हम एक अम्ल की बात कर रहे हैं। कौन से अम्ल की बात कर रहे हैं? एसिटिक अम्ल की बात कर रहे हैं। और एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है सिरके में, ठीक है। दूसरा है फॉर्मिक अम्ल। अब ये जो फॉर्मिक अम्ल है ये किसमें मिलता है? तो जो चींटी का डंक होता है, ठीक है, चींटी जब काटती है तो आपको एक दर्द महसूस होता है, है ना। तो चींटी का जो डंक होता है ना, उसमें क्या होता है? उसमें फार्मिक अम्ल होता है। ओके, नेक्स्ट है सिट्रिक अम्ल या साइट्रिक अम्ल। तो ये किसमें होता है? ये अम्ल होता है नींबू कुल के सिट्स फल जैसे कि संतरा, नींबू आदि, नींबू के जैसे दिखने वाले, नींबू कुल मतलब नींबू के परिवार से, नींबू की फैमिली से, मतलब जितने भी ऐसे फल हैं जो नींबू के जैसे दिखाई देते हैं, ठीक है, उन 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 परिवार के, उन कुल के जितने फल होते हैं उनमें कौन सा अम्ल होता है? उनमें होता है साइट्रिक अम्ल, ठीक है। संतरा हो गया, नींबू हो गया, मौसम्बी हो गया, ये सभी क्या है, एक ही फल, एक ही कुल से आते हैं। तो इन सभी में क्या पाया जाएगा? इन सभी में साइट्रिक अम्ल पाया जाएगा। लैक्टिक अम्ल किसमें होता है? दही में, ठीक है, किसमें होगा? दही में। ओके, नेक्स्ट देखेंगे ऑक्सैलिक अम्ल। ऑक्सैलिक अम्ल किसमें पाया जाएगा? तो ये पाया जाता है पालक में। पालक में भी एक खटास टाइप की पता चलती है, जो किसकी वजह से होती है? जो होती है ऑक्सैलिक अम्ल की वजह से। ओके, यहाँ तक समझ आया सबको? यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो नहीं किसी अम्ल के नाम में किसी वो किसमें पाया जाता है उसमें? चलो नेक्स्ट है हमारा एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल, जो विटामिन सी जिसमें होता है, क्या है? आंवला, सिट्रस फल, ठीक है। तो आंवला में कौन सा पाया जाता है? एस्कॉर्बिक अम्ल पाया जाता है। सिट्रस फल में भी क्या पाया जाता है? एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। सिट्रस फल मतलब कि जितने भी सिट्रस वाले फल होते हैं उन सब में क्या होगा? एस्कॉर्बिक अम्ल भी होगा। और इन सभी में विटामिन सी भी भरपूर मात्रा में होता है, ठीक है। विटामिन सी ही एस्कॉर्बिक अम्ल कहलाता है।
आगे देखो टार्ट्रिक अम्ल। अब ये टार्ट्रिक अम्ल किसमें मिलेगा? तो इमली हो गई, अंगूर हो गए, कच्चे आम हो गए, इन सभी में कौन सा अम्ल होगा? इन सभी में टार्ट्रिक अम्ल होगा। ठीक है, हमने कितने अम्ल देखे, फिर से काउंट करिए। एसिटिक अम्ल, फार्मिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल, ठीक है, उसके बाद एस्कॉर्बिक अम्ल और टार्ट्रिक अम्ल। हमने सात अम्लों की यहाँ पर बात की है। अब अगर मैं इनकी सही जोड़ी बना के दे दूं आपको तो आप भर लोगे? जल्दी से बताओ, जल्दी बताइए। ऊपर बताए गए सभी अम्ल प्रकृति में पाए जाते हैं। अब यहाँ पे ये जो जितने भी सात अम्ल दिए गए हैं ये सभी अम्ल जो हैं ये प्रकृति में पाए जाते हैं, ठीक है। और हमने यहाँ पे जितने भी उदाहरण लिए ये किसमें पाए जाते हैं, वो सारी चीजें क्या हैं, वो सभी चीजें प्राकृतिक हैं, चाहे वो चींटी हो, चाहे फल हो, ठीक है, दही, सिरका, सभी चीजें क्या है, प्राकृतिक रूप से प्राप्त हैं हमको। तो ये कैसे हो गई, ये सभी प्रकृति में पाए जाने वाले अम्ल हो गए, ठीक है। आगे देखें, चलो आगे अब हम किसकी बात करते हैं, तो आगे अब हम बात करते हैं क्षारकों की। किसकी? क्षारकों की। अभी हमने क्या जान लिया, हमने भाई अम्ल जान लिए, कितने प्रकार के, सात प्रकृति में पाए जाने वाले अम्लों को हमने देख लिया है, ठीक है। अब हम देखते हैं क्षार। तो क्षार कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे क्षारों के नाम लिखे हुए हैं और वो किस में पाया जाता है यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि अभी हमने पहला वाला चार्ट देखा था। तो चलिए, पहला हो गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। इनके कुछ रासायनिक नाम ही आपको देखने को मिलेंगे। अब इसमें क्या पाया जाता है, चूने का पानी। जो चूने का पानी होता है उसमें क्या मिलेगा, उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलेगा। मतलब कि इसकी प्रकृति क्या है, क्षारीय प्रकृति का होता है ये, ठीक है। इसमें क्या मिल जाएगा, इसमें कौन सा क्षार हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट क्या है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ये किसमें मिलेगा, खिड़की के कांच आदि साफ करने के लिए उपयुक्त मार्जक। अब वो जो खिड़की या कांच को साफ करने के लिए जिसका प्रयोग हम करते हैं, ठीक है, जिस लिक्विड का प्रयोग करते हैं उसमें क्या होता है, उसमें होता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। और वो मार्जक क्या होता है, वो एक क्षारीय प्रकृति का लिक्विड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड।
नेक्स्ट हम बात करें सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड किसमें होता है? साबुन में होता है। हमारा जो साबुन होता है उसमें कौन सा क्षार होता है? तो उसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है और कभी-कभी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के प्रयोग से भी बनता है या किस किसी किसी साबुन में ये वाला क्षार भी पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ये दूधिया मैग्नीशियम मतलब कि जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं उसमें पाया जाता है। कौन सा क्षार? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, अब आपने कोई चीज नोट की क्या यहाँ पे? कुछ चीज कॉमन लग रही है आपको? जल्दी बताओ क्या कॉमन लग रहा है। एक चीज आपने नोट की होगी कि इन सभी में हाइड्रोक्साइड लगा हुआ है, है ना। इन सभी में क्या देखने को मिल रहा है? हाइड्रोक्साइड। मतलब कि जो हाइड्रोक्साइड है, ये टेढ़ा लिख दिया, चलो सीधा लिख देते हैं। ये कैसे होते हैं? ये किसी ना किसी क्षारक के नाम में आता है। ठीक है, हाइड्रोक्साइड जिसमें लगा होगा हम क्या समझ लेंगे कि वो क्या है? वो एक क्षारक है। ठीक, ओके, यहां तक किसी को कोई डाउट? नो डाउट, बहुत बढ़िया। तो ये यहाँ पे हमारे क्या हो गए? अम्ल और क्षारक। हमने अम्ल के बारे में जान लिया कि अम्ल क्या होते हैं और क्षारक के बारे में भी जान लिया कि क्षारक क्या होते हैं। इसके साथ ही हमने बहुत सारे प्रकृति में पाए जाने वाले अम्लों को भी देख लिया और वो किन किन में पाए जाते हैं उसमें वो भी देख लिया, और हमने कुछ क्षारों की भी बात की और क्षार किस किस में पाए जाते हैं उनको भी देख लिया है। अब हम आगे आने वाले टॉपिक में क्या देखेंगे? आगे आने वाले टॉपिक में हम इस पार्ट के बारे में और भी अच्छी अच्छी चीज़ों को जानेंगे। इन अम्ल क्षार का प्रयोग कैसे होता है, किस प्रकार से रासायनिक क्रियाएं होती हैं, किस तरह से उदासीनीकरण होता है, इन सभी चीज़ों को हम आगे जानेंगे। तो आगे आने वाले सभी वीडियो के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन से। मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके साथ ही हमारे पास हैं आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं और इनमें आते हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इस तरह से सभी बोर्ड को मैग्नेट ब्रेन्स कवर कराता है।
इसके साथ ही वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश जैसे टॉप कोर्सेज भी आपको यहाँ पर मिलते हैं और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। और इनके लिए आपको किसी भी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना होता, कोई फीस नहीं देनी होती, क्योंकि ये आपको मिलते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके साथ ही अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।